नमस्ते, terrace kitchen में आपका स्वागत है। ऐसे तो आपने बहुत ही बार मैगी खाए होंगे, लेकिन आज हम बिल्कुल अलग तरीके से मैगी से पिज़्ज़ा बनाएंगे। चलिए इसे बनाते हैं। मैंने यहाँ 2 पैकेट मैगी, हरा शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, प्याज, sweet corn, mixed herbs, red chilli flakes, mozzarella cheese, cornflour, तेल और पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया है। सबसे पहले कढ़ाई में 1.5 कप पानी डालेंगे और इसे गर्म करेंगे। पानी गर्म हो गया है, इसमें हम मैगी को डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। इसमें मैगी मसाला डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। मैगी बन गया है और इसमें जो भी पानी था वो पानी सूख गया है। अगर आपके मैगी में अभी भी थोड़ा पानी रह गया है तो आप उसे सुखा लें। इसमें 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसकी जगह पर इसमें 2 चम्मच मैदा भी डाल सकते हैं और इसे फोर्क से मिक्स करेंगे। कॉर्नफ्लोर इसमें बाइंडिंग का काम करेगा। ये मिक्स हो गया है। अब हम एक दूसरा पैन लेंगे, इसमें 1 चम्मच तेल डालेंगे। इसे तेज फ्लेम पर गर्म करेंगे। पैन गर्म हो गया है, इसमें मैगी डालेंगे और इसे फैलाएंगे। इसे एक बराबर करके अच्छे से फैलाना है। इसके किनारे में 1 चम्मच तेल डालेंगे। इसे ढक देंगे और इसे 5 मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
देखिए ये पैन को छोड़ दिया है, बिल्कुल आसानी से ये अलग हो रहा है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसे धीरे से पलट देंगे। वाह, देखिए ये कितने अच्छे से बन गया है। अब हम इसी पैन में 1 चम्मच तेल और डालेंगे और इसमें हम मैगी को धीरे से डालेंगे और इसके ऊपर 2 चम्मच पिज़्ज़ा पास्ता सॉस डालेंगे और इसे फैलाएंगे। अगर आपके पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस नहीं है तो आप इसकी जगह पे टमाटो सॉस और चिली सॉस डाल सकते हैं। इस पे मोज़रेला चीज डालेंगे। मोज़रेला चीज आप अपने अनुसार कम और ज्यादा भी डाल सकते हैं। इसके ऊपर हरा शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, प्याज और Sweet Corn डालेंगे। इसे ढक देंगे और चीज मेल्ट होने तक इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। वाओ, चीज मेल्ट हो गया है। इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसके ऊपर हर्ब्स और Red Chilli Flakes डालेंगे। इससे पिज़्ज़ा खाने का स्वाद दुगुना हो जाता है। इसे काटेंगे। देखिए नीचे से भी कितने अच्छे से सेट हुआ है। इसे फोक से खाएंगे। ये देखिए, वाह यमी। मैगी से पिज़्ज़ा तैयार है। धन्यवाद।